ओम शांति, आप सबको स्वागत है आज के दो जुलाई के ईश्वर वरदान में, जहाँ परमपिता परमात्मा हमें बहुत उमंग उत्साह, बहुत शक्तियाँ, बहुत गुणों के साथ में भर देते हैं जब हम उनकी याद में कोई भी कर्म कर रहे होते हैं। इसके अनुभव भी हैं और इसको अनुभव करने के लिए आपको स्वयं परमात्मा से जुड़ना कैसा है। आप सोचते हैं कि हम तो भक्ति करते हैं, हम तो पूजा करते हैं, पाठ करते हैं, हम तो मंदिर जाते हैं, मस्जिद जाते हैं, उस बात सारी बातें ठीक हैं, लेकिन परमात्मा पिता कहाँ बैठे हुए हैं? याद करते समय उनको हम ऊपर याद करते हैं कि हाँ भगवान आप कहीं ऊपर कहीं बैठे हुए हैं, कहाँ हैं, किस रूप में हैं, किस फॉर्म में हैं और उनका नाम क्या है, ये जाने बिना, हम उनसे जुड़े बिना कोई भी जब कर्म करते हैं तो उसमें हम मैंपन ले आते हैं, अपने विकारों को ले आते हैं। लेकिन परमात्मा एक ऐसी ऊर्जा है जिनके साथ में अगर हमारा कनेक्शन बैठ जाए तो हम हर कार्य में सफलतापूर्वक हर चीज़ कर सकते हैं। और ज़रूरी नहीं है कि वो कार्य हंड्रेड परसेंट सफल होगा ही होगा। सफलता की डेफिनेशन अलग है। सफलता की डेफिनेशन ये नहीं कि आपने वो कार्य किया और वो हंड्रेड परसेंट पूरा हुआ, वो फोकस नहीं रहता है। कार्य करते समय मज़ा आना यही सफलता है। और जब वो मज़ा आ रहा होता है वो कार्य करते हुए, चाहे छोटा सा कार्य हो, खाना पका रहे हो, चाहे आप घर में सफाई कर रहे हो, चाहे आप ऑफिस पे ड्राइव करते जा रहे हो भीड़ भाड़ में, कोई भी कार्य कर रहे हो, लेकिन आप उसमें इंजॉयमेंट से कर रहे हो, खुशी से कर रहे हो, आपका दिल और दिमाग दोनों परमात्मा से जुड़ा है, तो उस समय आप सफलता में हैं। सफलता कोई एक डेस्टिनेशन नहीं है कि वहाँ पहुँच कर हम सफल होंगे, सफलता एक जर्नी है। तो इसी तरीके से परमात्मा कहते हैं कि कोई भी कार्य करते समय अगर तुम मेरी याद में करते हो तो हर क्षण सफल महसूस होता है। देखें परमात्मा कहते क्या हैं, बाबा कहते हैं बाप की मदद द्वारा उमंग उत्साह और अथक का अनुभव करने वाले कर्मयोगी भवा। कर्मयोगी बच्चों को कर्म में बाप का साथ होने के कारण एक्स्ट्रा मदद मिलती है। कर्मयोगी मतलब कर्म और याद, योग मतलब याद, परमात्मा के साथ कनेक्शन। उनसे हम एनर्जी लेते हुए उनकी याद में हम कार्य कर्म करते हैं तो हमसे कोई पाप कर्म नहीं होते हैं, हमसे कोई गलतियां नहीं होती हैं। कोई भी काम भल कितना भी मुश्किल हो, लेकिन बाप की मदद उमंग उत्साह, हिम्मत और अथकपन की शक्ति देने वाली है। उमंग उत्साह भी देती है, अथकपन भी महसूस कराती है और साथ ही साथ हमें बाबा से हिम्मत भी मिलती है। फिर परमात्मा कहते हैं जिस कार्य में उमंग उत्साह होता है वह सफल अवश्य होता है। तो आप खुशी खुशी कर रहे हैं, उमंग उत्साह में कर रहे हैं और आप उसमें कुछ लेना देना नहीं है, आप उसके आउटकम से भी तब फोकस नहीं कर रहे हैं, लेकिन आप उस कार्य के जो कर्म शैली है, जो आप कर, कर्तव्य कर रहे हो उस समय, उसमें आपको मज़ा आ रहा है। और वो मज़ा करते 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 हम जब डेस्टिनेशन पे पहुँच जाते हैं तो वो डेस्टिनेशन बहुत सुहानी लगती है। तो हर सेकंड ही हमारा सक्सेस का सेकंड है। ये नहीं कि ये मैंने अगर वीडियो ख़त्म कर ली तो हाँ भैया सक्सेसफुल हो गया, चलो आज का काम हो गया। अरे बहुत बड़ा काम था, आज तो इम्पोर्टेंट था, सारी सिचुएशंस ही नहीं मिल रही थी, क्या करें, किस समय करें रिकॉर्डिंग, घर में हलचल बहुत थी। नहीं, जो प्रोसेस है उसको एंजॉय करना है, हल्केपन से करना है सारे कार्य को, तो ऑटोमेटिकली वो सिचुएशंस बन जाती हैं, परिस्थितियाँ बन जाती हैं आपके लिए, और हर चीज़ आपको खुशी में ला करके, उमंग उत्साह में ला करके वो कार्य करवा लेती है। ये तो छोटा उदाहरण हुआ। परमात्मा कहते हैं जिस कार्य में उमंग उत्साह होता है वह सफल अवश्य होता है। बाप अपने हाथ से काम नहीं करते। परमात्मा ये नहीं कि वो अपने हाथ से आकर के नीचे हमें हेल्प करेंगे, मदद करेंगे उठाने में, साफ करने में, कुछ करने में, लेकिन मदद देने का काम ज़रूर करते हैं। तो मदद क्या होती है? अगर किसी बैटरी में पावर कम होती है, उस बैटरी को चार्ज करते हो उसकी पावर बढ़ जाती है। उसी तरीके से हम आत्माएँ जो हैं, हमारी बैटरी की पावर जब कम हो जाती है तो हम इरीटेट होते हैं, छोटे छोटे काम में इरीटेट होते हैं। ये क्यों नहीं किया, ऐसे क्यों नहीं किया, अरे उठाओ ठीक से करो ना, अरे उसको बोला था ना ऐसे करने के लिए, क्यों नहीं किया तुमने ठीक से, इसका मतलब बैटरी डाउन है। बैटरी डाउन से हम to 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 आवाज़ आने निकल शुरू हो जाती है। ये टू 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 आवाज़ मतलब इरिटेशन, हमारे अंदर इरिटेशन हो रहा है और उससे हम सेटिस्फाइड नहीं रहते हैं, डिसकंटेंटेड रहते हैं, असंतुष्ट रहते हैं। परमात्मा कहते हैं ये डिससेटिस्फैक्शन से ही आप सारे काम बिगाड़ते हो। तो वे परमात्मा कहते हैं तो बाप और आप, तो आप और बाप, तो आप और बाप और बाप और आप, ये कॉम्बिनेशन कैसा हुआ? परफेक्ट कॉम्बिनेशन। इस समय मुझे कोई दिखाई नहीं दे रहा है। मुझे याद है कि मैं अपने लाइफ में भी पूछता था अपने आपसे क्वेश्चंस कि ये कैसे पॉसिबल हो सकता है कि परमात्मा की याद में कोई कार्य करे तो वो सफलता में प्राप्त हो सकती है और वो बहुत हल्कापन महसूस हो सकता है उस समय। और परमात्मा के बीच में वहाँ वाक्य भी आते हैं, कहते हैं कि तुम अगर दस किलोमीटर भी चल जाओगे मेरी याद में तुम्हें थकावट नहीं होगी। तो मैं तो योगा, जॉगिंग सारी चीज़ें करता था। तो मैंने एक्सपेरिमेंट करना शुरू किया परमात्मा के साथ में अपनी जो MEDITATION है, इसको करें या योग कहें, जॉगिंग करते हुए भी करना, साथ साथ योगा करते हुए करना। एक समय ऐसा आ गया था ढाई तीन घंटे तक हम एक्सरसाइज करते थे, योगा करते थे, हर चीज़ करते थे, थकावट नहीं होती थी, बिल्कुल नहीं होती थी। लेकिन हाँ, वेट बहुत घट जाता था, ये बात सही है। लेकिन वो शक्ति थी, वो एंथुजियाज़म, वो ज़ील था कि हाँ परमात्मा की याद में ये सारे कार्य करा जा रहा है, चाहे योगा कर रहे हैं, चाहे जुम्बा कर रहे हैं, चाहे एक्सरसाइज कर रहे हैं, चाहे जॉगिंग कर रहे हैं, चाहे कोई भी चीज़ कर रहे हैं, तो उसमें इतनी ताकत मिलती थी, इतना एंथुजियाज़म मिलता था। और उसमें फिर ये भी नहीं था कि हाँ लोग मुझे पसंद कर रहे नहीं कर रहे, मैं किस टाइप का उनको सिखा रहा हूँ, लोगों के साथ में मेरा क्या मतलब है, वो कुछ भी नहीं होता है जब परमात्मा की याद में करते हो। आप उनकी धुन में करते हो, जैसे मीरा क्या करती थी, नाचती रहती थी धुन में, उनको ये नहीं फिक्र होती थी कि सामने मुझे कोई देख रहा ही नहीं देख रहा, कि मैं भगवान की याद में मैं नाच रही हूँ। तो ऐसे ही हम जब परमात्मा की याद में कोई कार्य करते हैं और वो कार्य बहुत ही सिंपल हो, यानी कि भक्ति करना आपने वही कार्य में आपको पूरा जोश चढ़ जाए, आप रात भर भक्ति कर रहे हैं, सिर्फ भक्ति की बात नहीं हो रही है। आपके छोटे छोटे कार्य जो होते हैं और उससे बड़े बड़े कार्य वो भी आपके सफल हो जाते हैं जब आप उमंग उत्साह से करते हो, और स्पेशली जब उसमें आपका कोई मतलब नहीं होता है, किसी का कोई गलत नहीं सोचा होता है और आपने यही समझा होता है कि उस कार्य से औरों का भला होगा, तो वो कार्य में आपको और परमात्मा से शक्ति मिलती है। तो परमात्मा चाहते हैं कि हम ये कार्य उमंग उत्साह से करें, चाहे वो छोटे से छोटा कार्य हो, आपका घर का हो, खाना पकाना हो, चाहे आपको पूरे दिन भर काम करना पड़े अपने घर में, चाहे ऑफिस में काम करना पड़े, चाहे कोई बड़ी चीज़ हो, कोई बहुत बड़ा आपका एम हो, ऑब्जेक्ट हो, आपके बिजनेस में हो, चाहे आपके ही जॉब में क्यों ना कोई बहुत बड़ा एक आपको कॉन्ट्रैक्ट मिला हो, आपको काम करना पड़े, उसके ऊपर प्रोजेक्ट मिला हो, परमात्मा कहते हैं हर चीज़ में अगर आप मेरी याद में करते हो कार्य तो आपको सफलता हर हर किस ही मिलेगी। लेकिन उसके अंदर आपके जो अवगुण होंगे वो जब हटेंगे तब आपको मिलेगी। तो परमात्मा को सिर्फ याद करना और अवगुणों को भी याद करना, ये दोनों साथ में नहीं हो सकता है। तो परमात्मा की याद मतलब अवगुणों को भूलना और गुणों को याद करना और शक्तियों को इस्तेमाल करना, जो कि हम ब्रह्म कुमारी में सीखते हैं कि ताकि मन बुद्धि जो है वो एकाग्र रहे, इधर उधर हलचल में ना आए। इसको कहते हैं परमात्मा की याद। तो देखें परमात्मा हमें कैसे शक्ति देते हैं, आप भी इसको आकर के सीखें। सात दिन का कोर्स है आपका ब्रह्म कुमारी इसमें, तब जाके आपको समझ आएगा। और ये अनुभव जब होगा तो ये बातें आपको उस समय लगेगी कि अच्छा ऐसा भी होता है, इतना हल्कापन भी होता है। और फिर आपकी जो ताकत होगी वो आप बिना थके हुए सारे काम को करने वाली ताकत आपके पास आएगी। इसी के साथ ओम शांति।